Hello friend, welcome to free cooking YouTube channel. आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर सभी कुकिंग एंड बेकिंग क्लासेस क्लासेज की सभी रेसिपी आसान तरीके से देख सकते हैं। आज हम ढोकला स्पेशल की क्लास में फ्राइड ढोकला की रेसिपी आपके साथ शेयर करने आए हैं। फ्राइड ढोकला में यूज होने वाली ऐसी ट्रिक जो आपने पहले कभी भी नहीं देखी होगी। हम यहाँ पर ऐसे दो इंग्रेडिएंट यूज करने वाले हैं जिससे आपका fried dhokla tasty market style बनकर तैयार होगा। ढोकला स्पेशल क्लास में हम फ्राइड ढोकले की तरह और भी अलग अलग टाइप के ढोकले की रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाले हैं। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। फ्राइड ढोकला बनाने के लिए हमने ढोकले को बनाकर तैयार कर लिया है। ढोकले को पूरी तरीके से ठंडा करना है। यहाँ पर मैंने 200 ग्राम बेसन का ढोकला बनाकर तैयार किया है। आप हमारे ढोकले की मोटाई देख सकते हैं। हमारा ढोकला पूरी तरीके से सॉफ्ट और जालीदार बनकर तैयार हुआ है। रेसिपी में हमने कढ़ाई से और स्टीमर से दोनों ही तरीके से ढोकला बनाना बताया है। आप कोई से भी मेथड से ढोकला बनाकर तैयार कर सकते हैं। ढोकला बनाने की रेसिपी का लिंक मैंने अपनी इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। सॉफ्ट एंड जालीदार ढोकला बनाने के लिए हमने कैसी कैसी ट्रिक यूज की है ये सब आप लिंक पर जाकर देख सकते हैं। ढोकले के बन जाने के बाद ढोकले को पूरी तरीके से ठंडा करना है। ठंडा हो जाने के बाद तब ढोकले की कटिंग करनी है। यहाँ पर मैं बड़े बड़े पीसीज में ढोकले की कटिंग कर रही हूँ। फ्राइड ढोकला बनाने के लिए आपके ढोकले के पीसेज ज़्यादा छोटे नहीं होने चाहिए। ढोकले के ज़्यादा छोटे पीसेज करने से ढोकले को फ्राइड करते समय ढोकले का चूरा हो जाता है। ढोकले का ज़्यादा चूरा ना हो इसलिए मैं ढोकले के बड़े बड़े पीसेज कर रही हूँ। ढोकला आपका जितना ज़्यादा सॉफ्ट होगा फ्राइड ढोकला उतना ही अच्छा बनकर तैयार होगा। ढोकले की कटिंग करते समय आपको हमारे ढोकले की सॉफ्टनेस दिखाई दे रही होगी। हमारा ढोकला कितना ज़्यादा सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ है। ढोकले के कट हो जाने के बाद मैं आपको ढोकले का एक पीस पास से दिखाती हूँ। ये देखिए हमारा ढोकला कितना ज़्यादा जालीदार बनकर तैयार हुआ है। जालीदार होने के साथ साथ मैं आपको अपने ढोकले की सॉफ्टनेस दिखाती हूँ। हमारी रेसिपी से इसी तरीके से आप भी अपना ढोकला सॉफ्ट स्पॉन्गी बनाकर तैयार कर सकते हैं। फ्राइड ढोकले की रेसिपी को आप अपने बनाए गए ढोकले बेस के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। बेस की कटिंग हो जाने के बाद अब मैं इससे फ्राइड ढोकला बनाकर तैयार करूँगी। ढोकले को फ्राइड करने से पहले ढोकले के लिए तड़का बनाकर तैयार करना है। तड़का बनाने के लिए आपको लेना है फ्लेवरलेस ऑयल। ऑयल के गर्म हो जाने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ राई। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा करी पत्ता। करी पत्ता और राई के चटकने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ पानी। तड़के को खट्टा मीठा बनाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ चीनी। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ सिट्रिक एसिड। इसके बाद आपको डालना है नमक। इन सबको मिक्स करते हुए तड़के वाले पानी में एक उबाल आने देना है। ये देखिए पानी में उबाल आ गया है। मैंने गैस को बंद कर दिया है। यहाँ पर हमारा ढोकले के लिए तड़का बनकर तैयार हो गया है। अब मैं ढोकले को फ्राइड करने के लिए सॉस बनाकर तैयार करूँगी। फ्राइड ढोकले की सॉस बनाने के लिए मैं ले रही हूँ फ्लेवरलेस ऑयल। ऑयल आपको यहाँ पर टू टेबल स्पून लेना है। ये देखिए हमने ढोकले की कटिंग करके ढोकले के पीसीज को एक प्लेट में रख दिया है। तेल के गर्म हो जाने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ राई।
इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ सफ़ेद तिल। फ्रेंड्स, तिल बहुत जल्दी रोस्ट हो जाते हैं। तिल के बहुत ज़्यादा रोस्ट होने से पहले आपको इसमें डालनी है टमाटो केचप। सॉस बनाने के लिए टमाटो केचप आप कोई सी भी ब्रांड की ले सकते हैं। कढ़ाई में तिल डालते समय आपको अपनी गैस की फ्लेम को लो कर देना है। मैं इसमें डाल रही हूँ red chilli sauce. Tomato ketchup and red chilli sauce ही आपके वे दो इंग्रेडिएंट हैं जिससे आपका फ्राइड ढोकला स्पेशल बनकर तैयार होगा। हमारी रेसिपी से आपका फ्राइड ढोकला स्पाइसी बनकर तैयार होगा। अगर आप स्पाइसी खाना कम पसंद करते हैं तो आप रेड चिली सॉस की क्वांटिटी कम कर सकते हैं। इसे मिक्स करते हुए इसमें एक बॉईल आने दूंगी। ये देखिए, सॉस में एक बॉईल आ गया है। सॉस में बॉईल आ जाने के बाद अब मैं इसमें से दो कलछी सॉस एक बाउल में कर रही हूँ। स्पून मेजरमेंट के हिसाब से ये आपकी फोर टेबल स्पून सॉस है। अब मैं अपनी इस सॉस में दो कलछी तड़के वाला पानी डाल रही हूँ, जिससे हमारी ये सॉस पतली हो जाए। दो कलछी के हिसाब से यहाँ पर आपको थ्री फोर्थ कप पानी डालना है। तड़के वाले पानी को सॉस में मिक्स करते हुए अब मैं इसमें एक उबाल आने दूँगी। ये देखिए, सॉस में एक बॉईल आ गया है। अब मैं गैस को बंद कर रही हूँ। यहाँ पर हमारी फ्राइड ढोकले के लिए सॉस बनकर तैयार हो गई है। सॉस के बन जाने के बाद अब मैं इसमें ढोकले के पीसेस डालूंगी। ढोकले के पीसेस के चारों तरफ आपको अच्छे तरीके से सॉस लगानी है। एक एक पीसेस पर चारों तरफ सॉस लगाते हुए आपको इस तरीके से ढोकले के सभी पीसेस पर सॉस लगानी है। इसी तरीके से मैं अपने सभी ढोकले के पीसेस पर सॉस लगाऊंगी। ये देखिए फ्रेंड, कुछ ढोकलों के पीसेस पर सॉस लगाने के बाद मेरी कढ़ाई में जगह नहीं रही। अब मैं सॉस लगे हुए ढोकले के पीसेस को प्लेट में कर रही हूँ, जिससे मैं और बचे हुए ढोकले के पीसेस पर सॉस अच्छी तरीके से लगा सकूँ। ये देखिए, हमने सभी ढोकले के पीसेस पर सॉस लगा दी है। ढोकले के सभी पीसेस पर सॉस लग जाने के बाद जिन पीसेस को मैंने प्लेट में रखा था उन सबको मैं वापस कढ़ाई में रख रही हूँ। अब मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ तड़के का पानी। तड़के का पानी डालते समय पानी तेज़ गर्म होना चाहिए, जिससे आपका ढोकला पानी आसानी से पी जाए। ढोकला जितना ज़्यादा पानी पिएगा, ढोकला खाने में सूखा सूखा सा नहीं लगेगा। पानी डालने से सॉस का फ्लेवर ढोकले के अंदर चला जाएगा। तड़के वाला पानी डालने के बाद आपको इस तरीके से कढ़ाई को हिलाते हुए ढोकले को पानी पिलाना है। आप तड़के का पानी कढ़ाई में न डालकर जिस टीन मोल्ड में आपने ढोकला बनाया था उसमें ढोकले के पीसेस रखकर तब उसके बाद तड़के का पानी डाल सकते हैं। बस आपको इस बात का ध्यान रखना है, तड़के का पानी गर्म होना चाहिए। अब मैं इस पानी में अपने ढोकले को पंद्रह मिनट के लिए रखा छोड़ूंगी, जिससे ढोकला आसानी से पानी पी जाए। ये देखिए, हमारे ढोकले ने सारा पानी पी लिया है। ढोकले के पानी पी जाने के बाद अब मैं अपने ढोकले के पीसेज को प्लेट में रखूंगी। ढोकले के सभी पीसेज को प्लेट में रखने के बाद मैं इसकी गार्निशिंग करूंगी। ये देखिए, हमने अपने सभी फ्राइड ढोकले के पीसेज को प्लेट में रख दिया है। अब मैं इसकी गार्निशिंग करूंगी। ढोकले की गार्निशिंग करने के लिए अब मैं ले रही हूँ सॉस। जिस सॉस को कढ़ाई में से निकाल कर रखा था उस सॉस से ढोकले की गार्निशिंग करनी है। स्पून की सहायता से आपको सॉस को ढोकले के ऊपर लगाना इस तरीके से। आपको हमारी रेसिपी से फ्राइड ढोकला मार्केट में मिलने वाले फ्राइड ढोकला जैसा ही दिखाई देगा।
फ्राई ढोकले के ऊपर सॉस लग जाने के बाद अब मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इसके बाद मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ ताज़ा कसा हुआ नारियल। ताज़े नारियल का फ्लेवर फ्राइड ढोकले में बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग आता है। ये देखिए गार्निशिंग करने के बाद यहाँ पर हमारा फ्राइड ढोकला बनकर तैयार हो गया है। अब मैं इसे ठंडा करने के लिए फ्रिज में रखूँगी। ठंडा हो जाने के बाद मैं इसकी प्लेटिंग करूँगी। ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पर हमने अपने टेस्टी टेस्टी फ्राइड ढोकले की प्लेटिंग कर दी है। आपको हमारी रेसिपी से फ्राइड ढोकला देखने में एकदम मार्केट जैसा दिखाई दे रहा होगा। जब आप फ्राइड ढोकले को घर पर बनाकर तैयार करोगे तो इसका टेस्ट आपको मार्केट जैसा ही दिखाई देगा। आपको इस टाइप से फ्राइड ढोकला की रेसिपी कहीं भी देखने को नहीं मिलेगी। आप हमारी रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। फ्राइड ढोकला आपको टेस्ट में बहुत ज़्यादा अमेजिंग लगने वाला है। आप हमारी रेसिपी से बहुत जल्दी आसान तरीके से फ्राइड ढोकला बनाकर तैयार कर सकते हैं। हमारी रेसिपी से फ्राइड ढोकला आपको खाने में अंदर से सूखा सूखा सा नहीं लगेगा। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारे ढोकला स्पेशल की क्लास में फ्राई ढोकला की रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इस रेसिपी की वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। बराबर में बने बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। बेल आइकन को दबाने से आपको हमारी आने वाली रेसिपी की वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। फ्राइड ढोकले की रेसिपी को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा। इसी तरीके से हम ढोकला स्पेशल की क्लास में आने वाली एक और न्यू रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाले हैं। ओके फ्रेंड, फिर मिलेंगे। Bye bye.